Guys, this is Kamlesh Verma and I welcome you all in Arora IAS, and today we are going to continue our BOP discussion. Okay, और ये हमारा लेक्चर नंबर थ्री है BOP and foreign investment का। सो लास्ट लेक्चर हमने क्या डिस्कस किया था, एक बार क्विक रिवीजन ले लेते हैं। ठीक है, सबसे पहली चीज़ जो हमने डिस्कस की थी भाई पिछले एक दो लेक्चर में कि बीओपी का मतलब क्या है। ठीक है, बीओपी का मतलब क्या है, हमने बीओपी के मतलब को तीन वे मतलब तीन सेंटेंस में याद रखने की कोशिश की थी। सबसे पहले तो it is usually for a year, उससे पहले with the rest of the world and economic and financial transaction, और वो भी it is not of government but of country. ठीक है, it is of country, country includes both private and government sector, government sector. इसके बाद हमने ये देखा था कि भैया बीओपी डेफिसिट क्या होता है एंड बीओपी सरप्लस क्या होता है, बीओपी डेफिसिट क्या होता है, बीओपी सरप्लस क्या होता है। इसके बाद we saw कि भाई बीओपी को क्लासीफाई कैसे करते हैं। बीओपी को क्लासीफाई करने के दो तरीके थे, एक था करंट अकाउंट, दूसरा था कैपिटल अकाउंट। कैपिटल अकाउंट में मेनली हमारे पास वो चीज़ होती है जो या तो एसेट क्रिएट करती हैं, लाइबिलिटी क्रिएट करती हैं, एसेट क्रिएट करती है या फिर लाइबिलिटी क्रिएट करती है। अब इसमें दो चीज़ आती है, ठीक है, कि भाई जैसे एग्जाम्पल्स के तौर पर देखते हैं ईसीबी हो गया, ठीक है, फिर एफपीआई हो गया, एफडीआई हो गया, ये सब पार्ट हो गया कैपिटल अकाउंट के। वहीं दूसरी तरफ हमारे सामने करंट अकाउंट रहता है, जहाँ पर, यहाँ पर क्या इंक्लूड होता है, ट्रेड। ठीक है, ट्रेड, ट्रेड मतलब import export of both visibles and invisible. Visible मतलब मर्केंटाइज गुड्स, ठीक है, मर्केंटाइज गुड्स, और इनविजिबल मतलब सर्विस, ट्रांसफ़र एंड इनकम। ये सब चीज़ें कल डिटेल में डिस्कस की थी। इसके बाद what is balance of trade, ठीक है, बैलेंस ऑफ ट्रेड ये भी हमने डिस्कस किया था, ये भी हमने डिस्कस किया था, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म था because अभी जब हम दोबारा डिस्कस करेंगे करंट अकाउंट डेफिसिट और या फिर ट्विन डेफिसिट ये सब डिस्कस करेंगे तो उस टाइम पे इसका रोल दोबारा बढ़ेगा बैलेंस ऑफ ट्रेड का। ठीक है, तो I hope आपको ये सब चीज़ें अभी तक समझ में आई है, नहीं आई है तो समझ लीजिए, अदरवाइज़ आगे के चैप्टर आपके लिए मतलब आगे की स्लाइड्स और आगे का डिस्कशन होगा काफ़ी लॉसफुल प्रूव हो सकता है अगर आप चीज़ें नहीं समझते हैं तो। ठीक है, अब देखो आपने एक चीज़ सुनी होगी, ये हमने कल बैलेंस ऑफ ट्रेड कल कंप्लीट किया था। ठीक है, आपने एक वर्ड का नाम सुना होगा इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन, या फिर हमारे इंडिया में कहा गया एलपीजी रिफॉर्म्स, मतलब liberalisation, privatisation and globalisation and globalisation. इसको लाने का सबसे मेन रीज़न क्या था, इसको लाने का सबसे मेन रीज़न क्या था? देखो पता है इंडिया में एक चीज़ है, जब तक, जब तक इंडिया में मतलब वो सामने आके खड़ा ना हो जाए बंदा, तब तक अपन उससे डील नहीं करते। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे जो चाइना था, ठीक है, चाइना ने जो एलपीजी रिफॉर्म्स अपनी कंट्री में 1970 के बाद से लगाना चालू कर लिए थे और 1980 तक काफ़ी हद तक पूरी इकोनॉमी आप कह सकते हो उनकी लिबरलाइज हो गई थी। ठीक है, उन्नीस सौ पचासी तक, उन्नीस सौ अस्सी पचासी तक, और उनकी जो नेशनल इनकम भी बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी थी। अगर आप 1970 से देखें जहाँ तक कि जो चाइना हुआ करता था इंडिया से लगभग इक्विवेलेंट था और कई जगह तो इंडिया आगे भी था, ठीक है। मतलब दोनों का ग्राफ पहले ऐसे ऐसे साथ में चला करता था, ऐसे साथ में, ठीक है। ये मान लो इंडिया है ऊपर वाला और ऊपर ये इंडिया नीचे वाला, ये चाइना ऊपर। लेकिन जैसे ही यहाँ पर आपसे कहते हैं तो 1980 आता है तो ये जो ग्राफ है एकदम से ऐसा बढ़ जाता और इंडिया यहीं रह जाता है। और इतना बड़ा जो पावर गैप है क्रिएट होता है इंडिया और चाइना के बीच में, उसका सबसे मेन रीज़न था एलपीजी रिफॉर्म्स, ठीक है। एलपीजी रिफॉर्म बिकॉज जो रिफॉर्म्स थे चाइना ने बहुत पहले लाए, लेकिन हम नहीं ला पाए। क्यों? बिकॉज, बिकॉज इंडियन गवर्नमेंट कहती थी कि भैया जो पी एस यूज़ है वो आपके मॉडर्न टेम्पल है। मैं नेहरू जी ने कहा था ना कि भैया ये मॉडर्न टेम्पल है, अब आपको इनकी पूजा करनी चाहिए, यही आपको आगे ले जाएंगे, यही आपको आगे ले जाएंगे। और आप सोचो अभी तक हमने पब्लिक सेक्टर को इतना प्रमोट किया और लोगों को आदत भी हो चुकी है, ठीक है, और सबको पता कि जैसे आप प्राइवेटाइजेशन करोगे तो बहुत ही ज़्यादा प्रोटेस्ट होगा, तो अल्टीमेटली गवर्नमेंट इस चीज़ को ट्राई नहीं कर रही थी। जहाँ तक कि 1985 की जो पॉलिसीज़ आई थी, इंडस्ट्रियल पॉलिसी में जो चेंजेस लाए गए थे 1985 के, उसमें थोड़ा बहुत लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन का पार्ट दिखता, लेकिन फिर भी गवर्नमेंट ने कोई बड़ा टर्न अराउंड नहीं किया था। लेकिन जब 1991 में एक ऐसी चीज़ हो जाती है, अभी बताऊँ क्या होता है उस टाइम पे, जिसको हम कहते हैं बीओपी क्राइसिस, उसके बाद से government was forced by I M F, I M F and World Bank, I M F and World Bank to go for this L P G reforms, ठीक है। गवर्नमेंट वैसे भी जाना चाहती थी, तो अच्छा हुआ कि भैया आई एम एफ और वर्ल्ड बैंक ने यहाँ फोर्स कर दिया और हमें जाना ही पड़ा। अब देखो आई एम एफ और वर्ल्ड बैंक ने फोर्स कर दिया तो सिंपल सी बात है कि अब कंट्री में भी अपन क्या कर सकते हैं भाई, अब कोई और सरकार भी आएगी तो उसको भी मा-, जा-, जाना ही पड़ेगा, मतलब ये एल पी जी रिफॉर्म्स के लिए। तो उस टाइम पे कंसेंसस वो स्टार्टेड बिल्डिंग और अप्रॉक्सीमेटली 2-3 साल में अच्छे से कंसेंसस बन गया था। दो शुरू शुरू में काफ़ी पॉलिटिकल पार्टी ने आप आरोप लगाए कि भैया ये आप कैसा कर रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, आप सब कुछ प्राइवेट लोगों के हाथ में बेच रहे हो, ब्ला ब्ला दुनिया भर की चीज़ें। बट जैसे फॉर एग्जाम्पल सबसे आगे जिसमें अटल जी, ठीक है, ठीक है, जब अटल जी इस शुरू शुरू में इसको, इसने उन्होंने काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया, लेकिन जब उनकी सरकार बनती है उन्नीस सौ इक्यानवे में तो उन्होंने बोलते कि भैया ये रिफॉर्म्स तो अच्छे से इंप्लीमेंट ही नहीं हुआ, नाउ लेट मी इंप्लीमेंट, ठीक है। अभी जो अटल जी हैं इन्होंने मतलब इस रिफॉर्म को काफ़ी मतलब दिल से इंप्लीमेंट किया था, तो जो, जो पहले क्रिटिसाइज़ कर रहे थे। तो बस ये पॉलिटिक्स होती है शुरू शुरू की, बाकी काम अच्छे से हुआ था, ठीक है। अब इसके बाद तो आप देख ही रहे हो कि हमारे प्रेजेंट की गवर्नमेंट और उससे पहले भी जो गवर्नमेंट आई दो, U P A one, U P A two, वो काफ़ी अच्छे तरीके से इकोनॉमिक रिफॉर्म्स को इंप्लीमेंट कर रहे हैं। इवन अब एग्रीकल्चर की फील्ड में हम इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की तरफ बढ़ रहे हैं, जो कि बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। अब देखो 1991 की हम समझते हैं balance of payment क्राइसिस, ठीक है, balance of payment क्राइसिस। देखो उसमें हुआ क्या था कि देखो 1974 में आपको पता है गल्फ वॉर हुए थे, उसी प्रकार उन्नीस सौ इक्यानवे में भी गल्फ वॉर हुआ था। क्या हुआ था? गल्फ वॉर हुआ था। और जब भी गल्फ में कोई प्रॉब्लम होती है तो इंडिया में बहुत ही बुरा इम्पैक्ट पड़ता है। क्यों? बिकॉज आप कह सकते हैं हमारा जो मैक्सिमम इंपोर्ट है ऑयल का, जो मैक्सिमम इंपोर्ट है ऑयल का वो कहाँ से होता है? गल्फ कंट्रीज से होता है। फॉर एग्जाम्पल सऊदी, ईरान, यहाँ से सबसे मतलब इम्पोर्ट होता है, ठीक है।
अब देखो, अब होगा क्या, वहाँ पर मान लो गल्फ वॉर हो गया, अब वो लोग वॉर कर रहे हैं, अब ऑटोमेटिकली वो लोग प्राइस ऑयल के बढ़ा देंगे, तो ऑयल के प्राइसेस बढ़ गए। अब फॉर एग्जांपल पहले अगर हमें एक लीटर पेट्रोल का पचास रुपये देना पड़ता था, ठीक है, मुझे पता है बैरल में देते हैं, डोंट वरी, यहाँ पर चीज़ों को सिंपल करने के लिए मैं रखा हूँ, ठीक है। एक डॉलर मतलब मान लो एक लीटर पेट्रोल का पचास रुपये देना पड़ रहा था और यहीं पर ये चीज़ हो गई थी सौ रुपये, ठीक है, यहीं पर चीज़ हो गई थी सौ रुपये। तो अल्टीमेटली क्या हो रहा था, हमारा जो फॉरेक्स था, ठीक है, हमारा जो फॉरेक्स था वो बहुत ही जल्दी डिप्लीट हो रहा था, क्योंकि मैंने आपको बताया कि पेमेंट रुपीज़ में नहीं होती है भाई, बाहर पेमेंट डॉलर में होती है, ठीक है, डॉलर या कोई भी हार्ड करेंसी हम डॉलर लेके चल रहे हैं, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि तेल की कीमत बढ़ गई और हमने यहाँ से डॉलर ज़्यादा देना चालू कर दिया। अब देखो इंडिया का Balance of Payment जो अकाउंट था, ठीक है, अब उसमें दिखाई देने लगा कि इंडिया का भैया फॉरेक्स जो है बहुत जल्दी डिप्लीट हो रहा है, ठीक है, फॉरेक्स बहुत जल्दी डिप्लीट हो रहा है। अब जैसे ही फॉरेक्स डिप्लीट हो रहा है, मतलब मार्केट के जो सेंटिमेंट्स थे वो नेगेटिव हो गए, मार्केट के जो सेंटिमेंट्स थे नेगेटिव हो गए, मतलब ये कि बाहर क्या आपको देखने मिला, बाहर मतलब जितना भी बाहर आप देखेंगे ये देखने को मिला कि भैया इंडिया जो है, इंडिया के पास पैसे नहीं हैं अपने ऑयल को ख़रीदने के, मतलब एकदम से इंडिया में कोई प्रॉब्लम चल रही है इसलिए एकदम से खटाखट पैसे ख़त्म हो रहे हैं। अब जब ये बात बाकी इन्वेस्टर को पता चली, जैसे फॉर एग्जांपल जो हमारे यहाँ पैसे लगा के रखते थे शेयर मार्केट में, से लगते नहीं थे, बट फिर भी जो भी हल्का फुल्का लगा हुआ था इन्वेस्टर थे, उन्होंने अपने पैसे निकालना चालू कर दिया, उन्होंने अपने पैसे निकालना चालू कर दिया, ठीक है। अब आप देखो फर्स्ट स्टेज में क्या हुआ। फर्स्ट स्टेज में आपने देखा कि मान लो हमारे पास इतने रुपीज़ थे, मान लो, ठीक है, ये रुपीज़ थे, अब यहाँ पर ये डॉलर थे, हमारे पास फॉरेक्स था। तो उस टाइम तक हमारे लिए कंडीशन बड़ी अच्छी थी कि भैया हमारे पास डॉलर ज़्यादा थे लेकिन रुपीज़ कम थे, तो हमारे साथ में क्या था कि जो रुपी था वो अप्रिशिएटेड था, रुपी जो था अप्रिशिएटेड था। अभी बताऊँगा अप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन क्या होता है, लेकिन इतना तो मैंने अभी तक के लेक्चर में बता दिया है कि अप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन क्या होता है, ठीक है। तो आप देख सकते हो रुपीज़ अप्रिशिएटेड था, लेकिन जैसे ही ऑयल का प्राइस बढ़ता है, यहाँ पर जैसे ही ऑयल का प्राइस बढ़ता है तो हमारे डॉलर है वो ख़त्म होना चालू हो जाते हैं, ठीक है, और डॉलर ख़त्म होना चालू हो जाते हैं। अब मैंने आपको बताया था जिस जो नंबर ज़्यादा है, ठीक है, जिसका नंबर ज़्यादा है उसकी वैल्यू कम होगी। यहाँ पर डॉलर का नंबर एक ही है, रुपीज़ का नंबर दो है, तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, डेप्रिसिएशन हो जाएगा, एप्रिसिएशन का डेप्रिसिएशन हो जाएगा, ठीक है, डेप्रिसिएशन हो जाएगा। और जैसे ही ये डेप्रिसिएशन बढ़ता है उसी टाइम मैंने आपको ये बताया था इन्फ्लेशन भी बढ़ता है। अगर अभी नहीं पता तो अभी के लिए याद रख लो कि भाई जैसे डिप्रिसिएशन बढ़ता है इन्फ्लेशन बढ़ता है, बिकॉज आगे एक्सप्लेन करूँगा, डोंट वरी, ठीक है। तो हमारे यहाँ क्या हुआ, डेप्रिसिएशन हो गया करेंसी का, डेप्रिसिएशन के बाद इन्फ्लेशन बढ़ गया, ठीक है। इन्फ्लेशन बढ़ते ही हमारे यहाँ चीज़ें महँगी हो गई, एक्टिविटी कम होने लगी, मतलब सारी चीज़ें ख़राब चीज़ें होने लगी। अब लोगों ने देखा भैया इंडिया की हालात ख़राब हो गई है, तो जो पैसा लोगों ने लगा के रखा था वो भी पैसा लगाना चालू कर दिया, तो और डॉलर ख़त्म हो गया, ठीक है, और डॉलर ख़त्म हो गया। तो अल्टीमेटली हमारे पास इतना कम डॉलर बचा था उस टाइम पे कि भैया हम दो हफ्ते का पेट्रोल भी नहीं खरीद सकते थे, दो हफ्ते का पेट्रोल भी नहीं खरीद सकते थे, इस तरह की कंडीशन हमारी बनने लगी थी। लेकिन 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 आप सोचोगे भैया ऐसी कंडीशन ऐसी इसी टाइम पे क्यों हुई, 1991 में ही ऐसी कंडीशन क्यों हुई? इससे पहले भी गल्फ वॉर हुए थे, उससे पहले भी हमारे पास पैसे नहीं थे, उस टाइम पे भी जब लोगों ने पैसे निकाले होंगे तो हमारे यहाँ डिप्रिसिएशन हुआ होगा, इन्फ्लेशन हुआ होगा और हमारे हमारे सामने सब प्रॉब्लम हुई होगी। लेकिन इस बार हमें आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक पे, वर्ल्ड बैंक के पास जाने की जरूरत क्या पड़ गई? देखो ज़रूरत ये पड़ गई कि उस टाइम पे हमारे पास एक बहुत अच्छा कवर हुआ करता था, ठीक है। जो इंडिया था इसके ऊपर एक अच्छा सा कवर था एक कंट्री का जिसका नाम था यूएसएसआर, ठीक है, यूएसएसआर सोवियत यूनियन, उसका कवर था। अब देखो जब भी हमारे पास ऐसी प्रॉब्लम होती है हम सोवियत यूनियन के पास जाते थे, सोवियत यूनियन हमें हेल्प कर दिया करता, बोलता ठीक है भैया कोई बात नहीं, तुम ये पैसे ले लो और अपने आप को बचा लो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। लेकिन 1991 में एक इवेंट हुआ था, बहुत ही बड़ा political event which is called as disintegration of USSR और फॉल ऑफ यूएसएसआर। अब हमारे पास ये कंडीशन बच गई थी, ठीक है, हमारे पास ये कंडीशन बन गई थी। अब बताओ मैं कहाँ जाऊँगा, यूएसएसआर है नहीं, तो अल्टीमेटली अब मुझे वेस्टर्न पावर्स के पास जाना पड़ेगा अपनी कंट्रीज़ को बचाने के लिए। वेस्टर्न पावर्स ने बोला कि भैया जाओ आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक के पास, वो आपको ये लोन देंगे, उनके पास अच्छी फैसिलिटीज़ हैं। अब हम गए आईएमएफ वर्ल्ड बैंक के पास, उन्होंने बोला ठीक है भैया हम लोन तो दे देंगे, लेकिन आपको हमारी कुछ कंडीशंस फॉलो करनी पड़ेगी, कुछ कंडीशन फॉलो करनी पड़ेगी। फॉर एग्जांपल कि आपको भैया अपने यहाँ पर रिफॉर्म्स लाने पड़ेंगे, जो आपने अपनी गवर्नमेंट को इतना प्रायोरिटी दे के रखी है उसको कम करना पड़ेगा, आपको मिनिमम गवर्नमेंट लानी पड़ेगी। मतलब बहुत सारे रिफॉर्म उन्होंने सजेस्ट किया था, जिसको शॉर्ट में कहा जाता है structural adjustment programme, structural adjustment programme, ठीक है, स्ट्रक्चरल क्या कह सकते हैं, स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम। तो अल्टीमेटली हमने उनकी कंडीशन मान ली और जो वॉशिंगटन कंसेंसस था उसको as a structural adjustment programme implement किया, उन्होंने हमारी मदद की और हम इस क्राइसिस से बाहर आ सके, ठीक है। लेकिन आप ये समझो कि ऐसी मैंने बताया कि ऐसी सेम क्राइसिस 1974 के आसपास हुई थी और जब भी गल्फ कंट्रीज में कोई भी प्रॉब्लम हुई तब ये क्राइसिस बन के आई। लेकिन यूएसएसआर ने आज तक हमारी इस तरीके से हेल्प नहीं थी कि भैया हमेशा के लिए हम इस क्राइसिस से निकल सकें, ठीक है। मतलब यूएसएसआर हमें अपने पैरों में खड़े नहीं होने देना चाहता था, कभी हमें कोई प्रॉब्लम आती तो हमें आप कह सकते हैं झुंझुना पकड़ा देता था और हम बजाते बजाते निकल आते थे, ठीक है। उन्नीस सौ चौहत्तर में भी हुआ था तो यूएसआर ने उस टाइम पे हमें पैसे दे दिए थे। उससे पहले भी एक दो बार सेम ऐसी कंडीशन बन चुकी थी कि भैया हमारे पास डॉलर ही नहीं है मतलब चीज़ों को खरीदने के लिए, ठीक है, डॉलर नहीं है चीज़ों को खरीदने के लिए, या फिर आप कह सकते हैं यूएसआर की करेंसी नहीं थी हमारे पास चीज़ों को खरीदने के लिए, ठीक है, बिकॉज वो भी हार्ड करेंसी थी उस टाइम पे। तो उस टाइम पे ये हमें पैसे दे दिया करता था, हमारा काम हो जाता था, हम भी कुछ बोलते नहीं थे। लेकिन इस बार जब हम आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक के पास गए तो उन्होंने बोला कि देखो भैया हम इस बार तो आपकी मदद कर रहे हैं, हर बार मदद नहीं करेंगे, आपको अब खुद ही अपने पैरों में चलना पड़ेगा। आपका जो पिताजी था, आपका जो नाजायज़ बाप था यूएसआर, वो तो मर गया है, ठीक है, उसका थोड़ी इंटीग्रेशन हो गया है, तो अब आपको पैसे नहीं मिलेंगे, बार बार यहाँ से पैसे नहीं मिलेंगे। तो उन्होंने बोला कि भैया क्या करना पड़ेगा, इंडिया ने बोला कि क्या करना पड़ेगा, उन्होंने बोला कि भैया आपको स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम लाना पड़ेगा, अगर आप इस प्रोग्राम को इंप्लीमेंट करेंगे तो कभी आपकी ऐसी कंडीशन ही नहीं बनेगी, अगर आप इस प्रोग्राम को इंप्लीमेंट कर दोगे तो कभी आपकी ऐसी कंडीशन ही नहीं बनेगी। आप बताओ इंडिया में ऐसी कंडीशन बनती क्यों थी? देखो इंडिया में सिंपल सी बात है कि भैया हमारा एक्सपोर्ट उस टाइम बहुत कम था, बिकॉज हम एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इकोनॉमी थे नहीं, तो हमारे यहाँ लिमिटेड अमाउंट ऑफ पैसा आता था। आप एक सैलरीड एग्जाम्पल को समझ के रखो, ठीक है, जैसे सैलरीड एग्जाम्पल होता है, मान लो उसकी fifty thousand rupees monthly income आ रही है, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ आपकी मंथली इनकम आ रही है, ठीक है।
अब आपका जो इम्पोर्ट है, ठीक है, आपका जो इम्पोर्ट है, आप लगातार इम्पोर्ट भी करते जा रहे हो, ठीक है, इम्पोर्ट करते जा रहे हो। फॉर एग्जांपल आप फूड लेते हो, ठीक है, एग्जांपल के लिए सैलरीड एग्जांपल को समझो कि ये इसका उसका मान लो पैसे फिक्स है कि भैया उसने जो भी काम वाम किया, अपनी जो भी मजदूरी की, वो फिक्स है, सैलरी कितनी, पचास हज़ार रुपये। अब आप चीज़ों को खरीदोगे, इंपोर्ट करोगे, ठीक है, फूड हो गया, क्लोथिंग हो गई, एजुकेशन हो गया, ये हो गया, वो हो गया। अब मान लो इसका जो आपको बजट बनता है वो बनता है फोर्टी एट थाउजेंड का, ठीक है, फोर्टी एट थाउजेंड का। सैलरी कितनी है, दो हज़ार रुपये की, मतलब पाँच हज़ार रुपये की, पचास हज़ार रुपये की, तो आपकी यहाँ पर दो हज़ार रुपये की सेविंग है, ठीक है, दो हज़ार रुपये की आपकी यहाँ पर क्या है, सेविंग है। अब जैसे ही आपका मान लो फूड का प्राइस बढ़ गया, क्लोथिंग का प्राइस बढ़ गया और ये बढ़ बढ़ा के कुछ पहुँच गया पचास हज़ार रुपये, ठीक है, पचास हज़ार रुपये पहुँच गया, तो पहले तो आप अपनी सेविंग से इस चीज़ को फंड करना चालू करोगे बिकॉज सेविंग है। लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा कि भैया आपकी सैलरी ला और ये दोनों इक्वलेंट हो जाएंगे। आप कह सकते हैं कि हमारा जो प्राइस है वो बढ़ के फिफ्टी वन थाउजेंड भी हो सकता है। अब आपके पास हज़ार रुपये नहीं है, ठीक है, आपके पास हज़ार रुपये नहीं है, तो आप कहाँ गए, I am F और वर्ल्ड बैंक के पास लोन मांगने के लिए, ठीक है। उससे पहले भी आपके पास ऐसी कंडीशन आ चुकी थी, तो आप यू एस आर के पास जाते थे तो आपको एक्स्ट्रा हज़ार रुपये उधारी दे दिया करता था, लेकिन उसने कभी आपको आपके पैरों में खड़ा नहीं किया, मतलब आपने उसकी हमेशा इस सोल्यूशन, मतलब इस प्रॉब्लम का परमानेंट सोल्यूशन नहीं दिया। लेकिन I am F और वर्ल्ड बैंक ने हमें परमानेंट सोल्यूशन दिया। उन्होंने बोला कि अगर आप सैप एडजस्ट कर लोगे तो आपको दोबारा कभी हमारे पास आना ही नहीं पड़ेगा और आपको एडजस्ट करना ही पड़ेगा बिकॉज यही हमारी कंडीशन। अब ये सैप है क्या? सैप इन सिंपल ये है कि भैया या तो मैं यहाँ पर अपनी नीड्स कम कर दूँ, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर अपनी नीड्स कम कर दूँ, फॉर एग्जांपल फूड में थोड़ी बहुत कटौती कर दूँ और क्लोथिंग में कटौती कर दूँ, एजुकेशन में थोड़ी बहुत कटौती कर दूँ, ये एक सोल्यूशन हो सकता है, ठीक है, ये एक सोल्यूशन हो सकता है। और दूसरा सोल्यूशन ये होता हो सकता है, मतलब पहला सोल्यूशन क्या है, कटौती, ये कटौती। और दूसरा सोल्यूशन क्या हो सकता है कि भैया मैं अपनी सैलरी बढ़ा दूँ, ठीक है, मैं अपनी सैलरी बढ़ा दूँ, ठीक है, मैं अपनी सैलरी बढ़ा दूँ। अगर मैं इन दोनों रिफॉर्म को इंप्लीमेंट करता हूँ, अगर मैं इन दोनों रिफॉर्म को इंप्लीमेंट करता हूँ तो सिंपल सी बात है भैया मैं दोबारा कभी प्रॉब्लम में फंसूंगा नहीं। और इसी इम्प्लीमेंट इसी प्रोग्राम को आप सैप कह सकते हैं, ठीक है, स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम। इसमें हुआ क्या, इसमें आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक ने हमें मोटा मोटा ये बोला कि भैया आप क्या करो, अपने यहाँ पर ना एक्सपोर्ट बढ़ाने की कोशिश करो, ठीक है, क्योंकि आपको देखो प्रॉब्लम इसलिए हुई, देखो वैसे वॉर तो बार बार होते ही रहेंगे, तो आप कब तक ऐसे आप चुपचाप बैठे रहोगे या उधार लेते रहोगे, तो ऐसा नहीं होगा। आप एक और अपने एक्सपोर्ट बढ़ाना चालू करो। एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए हम आपको बहुत सारे रिफॉर्म बता रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आपकी इंडस्ट्री परफॉर्म नहीं कर रही तो आप उसमें रिफॉर्म लाओ, हम आपको रिफॉर्म बताएंगे। इसके बाद आपका अगर बैंकिंग सेक्टर परफॉर्म नहीं कर रहा तो उसमें रिफॉर्म्स दो, हम आपको बता रहे हैं। तो मतलब एक तरीके से आप अपना एक्सपोर्ट बढ़ाओ। एक्सपोर्ट कैसे बढ़ेगा, जब आपकी इंडस्ट्री बढ़ेगी। जब आप इंडस्ट्री में ज़्यादा प्रोड्यूस करोगे तो ज़्यादा आप इसको एक्सपोर्ट करोगे, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, ये एक्सपोर्ट साइड से इस तरीके से बढ़ना था। अभी मैं इसको डिटेल में बताऊंगा, ठीक है, अभी सिर्फ ओवर ऊपर ऊपर से बता रहा हूँ, ठीक है। ये हो गया एक्सपोर्ट। इसके बाद दूसरा यहाँ पर इसने हमें बोला कि भैया आपका जो इतना खर्चा कर रहे हो ना बकवास की चीज़ों में, उस पर कटौती कर दो। जैसे फॉर एग्जांपल कि आप बहुत ज़्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे रहे हो, ठीक है, उसके बाद आपको उनकी पेंशन देनी पड़ती है, उनका खर्चा देना पड़ता है, ये करना पड़ता है, तो आप उस चीज़ में भी कटौती कर दो। इसलिए हमारे यहाँ पर जो गवर्नमेंट पोस्ट है वो घट रही है, ठीक है, जो गवर्नमेंट पोस्ट है वो घट रही है। समझ में आया? तो इन्होंने क्या बोला, एक तो आपको अपने खर्चे में कटौती करना है, जैसे फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट पोस्ट ज़्यादा नहीं देना है, इसके बाद जो इतना सारा काम गवर्नमेंट ही कर रही है, इतनी सारी इंडस्ट्री चला रही है, वो बंद करना है, तो ऑटोमेटिकली आपके पैसे बचेंगे वहाँ पर, तो आप उसको बचा सकते हो। दूसरी चीज़ भैया आप अपनी सैलरी मतलब अपने एक्सपोर्ट बढ़ा दो, अपने पैसे मतलब फॉरेक्स बढ़ा लो, तो ऑटोमेटिकली अगर मान लो कि आपने कटौती नहीं भी की, अगर आपने कटौती नहीं भी की और एकदम से किसी चीज़ का प्राइस बढ़ जाता है, लेकिन अगर आपके एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा होंगे, बहुत ही हैवी एक्सपोर्ट होंगे, आपको बहुत पैसा होगा, तो आपको कोई प्रॉब्लम होगी नहीं, ठीक है, आपको कोई प्रॉब्लम होगी नहीं, ठीक है। तो this is all about the balance of payment crisis and structural adjustment programme. अब हम डिटेल में देखेंगे कि किस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस सैप को इम्प्लीमेंट किया, किस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस सैप को इम्प्लीमेंट किया, ठीक है। तो देखो सबसे पहली बात तो मैं बता दूं कि भैया 1991 में जो गवर्नमेंट थी वो थी पी वी नरसिम्हा राव की, ठीक है, पी वी नरसिम्हा राव की। और उस टाइम पे उन्होंने अपने, अ, नए फाइनेंस मिनिस्टर का चुना जिनका नाम था डॉक्टर मनमोहन सिंह, डॉक्टर मनमोहन सिंह। और ये पूरा जो क्रेडिट जाता है it just doesn't go to doctor Manmohan Singh but also to our late prime minister P V Narasimha Rao, ठीक है। अ, because देखिए अगर ये डॉट ये जो बिकॉज ये जो कंप्लीट कवर था, ठीक है, जो कंप्लीट पॉलिटिकल कवर जो प्रो-, प्रोवाइड किया मनमोहन सिंह को, ये हमारे पी वी नरसिम्हा राव ने प्रोवाइड किया था। अगर ये कवर प्रोवाइड नहीं होता तो आई डोंट थिंक कि भाई ये जो हमारे मनमोहन सिंह है इतने इफेक्टिवली काम कर पाते। जैसे मनमोहन सिंह ने बोला कि भैया मुझे, अ, ये वाला रिफॉर्म लाना है, तो नरसिम्हा राव ने बोला तुम टेंशन मत लो, तुम बिल तैयार करो, बाकी जो भी है वो मैं देख लूँगा, जो भी पार्टी से निपटना मैं निपट लूँगा, डिबेट का काम ये सब मेरा है, मैं देख लूँगा, तुम्हें बता देना कि क्या क्या करना है। तो अगर ये कवर प्रोवाइड नहीं करोगे आप मनमोहन सिंह को तो मनमोहन सिंह काम नहीं कर पाएंगे। हमने उनकी प्राइम मिनिस्टरशिप में देखा था, जब आप देखेंगे जब वो प्राइम मिनिस्टर रहते हैं तो इतना इफेक्टिवली काम नहीं कर पाते जितना उन्होंने एज अ डॉक्टर जब as a prime as a finance minister काम किया था, ठीक है, एज अ फाइनेंस मिनिस्टर काम किया था, ठीक है। सो काफ़ी बड़ा रोल था हमारे यहाँ पर देश के लिए प्राइम मिनिस्टर डॉक्टर मतलब पी वी नरसिम्हा राव का, ठीक है। अब देखो मैंने क्या बताया था कि यहाँ पर उन्होंने सैप में उनको बोला कि या तो भैया आप कटौती करो चीज़ों में, ठीक है, कटौती करो, या दूसरा ये है कि अपना एक्सपोर्ट बढ़ाओ, क्योंकि अगर आप एक्सपोर्ट बढ़ाओगे मतलब इन शॉर्ट सैलरी बढ़ाओगे अपनी, तो अगर कोई बाहर बड़ी प्रॉब्लम होती है, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने आपको सैलरी का एग्जांपल दिया था जो पचास हज़ार थी, ठीक है, अगर आपकी सैलरी मैं यहाँ पर सत्तर हज़ार रुपये कर दूँ, ठीक है, और जितना प्राइस बढ़ना बढ़ जाना तो कितना बढ़ेगा, दो तीन हज़ार, फिर भी मेरे पास यहाँ पर बहुत बफर बचेगा, मैं बहुत आराम से अपनी ज़िंदगी भी जी सकूँगा, ठीक है, बहुत आराम से अपनी ज़िंदगी भी जी सकूँगा, ठीक है। तो इन शॉर्ट क्या है यहाँ पर, यहाँ पर सिंपल फंडा ये है कि भाई आपको अपनी सैलरी बढ़ानी है, एक्सपोर्ट बढ़ानी है या फिर कटौती करनी है। तो अब यहाँ पर गवर्नमेंट ने इसी के दौरान कुछ रिफॉर्म्स इंप्लीमेंट किए, और सबसे पहला जो रिफॉर्म आएगा वो इंडस्ट्रीज़ में आएगा। क्यों? बिकॉज इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट को ही एक्सपोर्ट करोगे ना भाई, अगर आप एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करोगे जो कि आप ऑलरेडी कर रहे थे तो उससे तो इनकम बढ़ेगी नहीं, आपकी इंडस्ट्री बाहर परफॉर्म नहीं कर रही थी, आपकी इंडस्ट्री घर में परफॉर्म नहीं कर रही थी, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या करना है, सिंपल सी बात है भाई, आपको बाहर एक्सपोर्ट बढ़ाने हैं, आपको एक्सपोर्ट बढ़ाने हैं तो आपको अपनी इंडस्ट्री को इफिशिएंट बनाना पड़ेगा। तो क्या किया गया, सबसे पहली बात जो लाइसेंस राज और इंस्पेक्टर राज हुआ करता था, ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको ये इंडस्ट्री लगानी है तो आपको जाके लाइसेंस लेके आना पड़ेगा। अब लाइसेंस के लिए आपको घूस खिलानी पड़ेगी, तो उसके लिए घूस मतलब जो घूस कौन लेंगे वो इंस्पेक्टर लेंगे, मतलब जो लाइसेंस ऑफिसर होंगे वो आपका सब निरीक्षण करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, रिश्वत लेंगे और फिर आपको लाइसेंस देंगे और उसके बाद आप मतलब फैक्ट्री स्टैब्लिश करोगे, ठीक है। ये रूल हुआ करता पहले। ये सब हम लिबरलाइजेशन ऑफ इकोनॉमी इंडस्ट्रीज में और अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस रूल को हटा दिया, ठीक है, मतलब बोला गया कि भैया आप किसी भी, आप कह सकते हो इंडस्ट्री के लिए आपको लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है। बस कुछ इंडस्ट्रीज रखी गई थी, तीन से चार इंडस्ट्री, बिकॉज वो हज़ार्डस इंडस्ट्री थी और आप कह सकते हैं स्ट्रैटेजिकली इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री थी, तो उन सब के लिए बस लाइसेंसिंग रखी गई थी, बाकी सारी सारी इंडस्ट्रीज खोल दी गई थी। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अब जैसे फॉर एग्जांपल पहले रिश्वत देनी पड़ती थी, इसलिए बहुत सारे लोग आके इंडस्ट्री नहीं लगाया करते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब सिंपल सी बात है, कोई भी आएगा, वैसे गवर्नमेंट को नोटिस लेगा कि भैया मुझे मुझे ये ये यहाँ यहाँ इंडस्ट्री लगानी है, वो आएगा अपनी इंडस्ट्री लगा देगा और प्रोडक्शन चालू कर देगा। प्रोडक्शन बढ़ेगा तो इन शॉर्ट क्या होगा, बाहर माल एक्सपोर्ट होगा या लोग खरीदेंगे तो आपकी इनकम बढ़ेगी, ठीक है, इनकम बढ़ेगी मतलब आपकी सैलरी बढ़ गई, यही बढ़ाना था, तो यहाँ पर ये बढ़ रही है, ठीक है। अब इसी इसी बहाने जब आप देखेंगे कि कोई लाइसेंस राज नहीं, इंस्पेक्टर राज नहीं है, कोई भी इंडस्ट्रियल लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है, तो अल्टीमेटली बाहर से कंपनियाँ भी आएंगी, वो अपना फॉरेक्स भी लेके आएंगी, ठीक है, अपना पैसा लेके आएंगी, वो हमारे यहाँ रखेंगी और हमारे यहाँ जो इन्वेस्टमेंट है, जो एक्सपोर्ट है, जो फॉरेक्स की कमी थी वो पूरी हो जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल आज हमारे पास चार सौ बिलियन डॉलर का फॉरेक्स है, ठीक है, ये पूरा क्रेडिट जाता है पी वी नरसिम्हा राव और डॉक्टर मनमोहन सिंह को, ठीक है, पी वी नरसिम्हा राव और डॉक्टर मनमोहन सिंह को। इसके बाद कहा गया कि भैया आप अपना ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ाओ, मतलब कि आपके यहाँ बड़ी प्रॉब्लम होती है बिजनेस खोलने में, अगर आपके यहाँ कोई बिजनेस खोलना दस चक्कर मारने पड़ते हैं तो ये कंप्लीट सिंगल विंडो क्लियरेंस रखो, तो उसके लिए तो आज भी गवर्नमेंट काम कर रही है धीरे धीरे, ठीक है, चीज़ें आ रही हैं। और इसी को जब ये सब चीज़ें हमने रिफॉर्म्स इंप्लीमेंट किया तो एकदम से हमारे जो इन्वेस्टमेंट थी बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, बिकॉज हमारे यहाँ पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा थी। हमेशा तो जो वेस्टर्न कंट्रीज थी इंडिया में घुसना चाहती थी, लेकिन इंडिया ने सोशलिज्म वाला मॉडल अपना के रखा था तो कोई घुस नहीं पा रहा था। लेकिन अब अब अल्टीमेटली लोगों ने घुसना चालू कर दिया तो हमारे यहाँ से पैसा कमाना चालू कर दिया, लेकिन हमें भी फ़ायदा हो रहा था, ठीक है, हमें भी फ़ायदा हो रहा था। इसके बाद देखो ट्रेड बढ़ाने के लिए हमने क्या किया, अपनी करेंसी को डीवैल्यूएट किया, ठीक है। अभी समझो कैसे इससे ट्रेड बढ़ेगा। देखो जैसे फॉर एग्जाम्पल आप देखो कि एक डॉलर की कीमत चालीस रुपये है, ठीक है, एक डॉलर की कीमत, चलो इस से समझ में आएगा। देखो जैसे कि आप समझ लो कि आप, आप फॉरेनर हो, ठीक है, आप फॉरेनर हो, ठीक है, आप फॉरेनर हो और मैं एक इंडियन हूँ, ठीक है, मैं एक इंडियन हूँ। अब आप इंडिया में आ रहे हो, ठीक है, आप इंडिया में आ रहे हो, ठीक है। अब जैसे ही आप इंडिया में आते हो, आप अपना एक डॉलर यहाँ पर खर्च करते हो, मैं आपको आठ पेन देता हूँ, ठीक है, मैं आपको आठ पेन देता हूँ, कितने पेन देता हूँ, आठ पेन देता हूँ, ठीक है। लेकिन अगर मान लो कि मैंने अपनी करेंसी करेंसी डीवैल्यूएट कर दी, मैंने अपनी करेंसी डीवैल्यूएट कर दी, इसका मतलब ये है कि मेरी, मैंने अपनी करेंसी का डिवैल्यूट करना मतलब मैंने अपनी करेंसी के नंबर बढ़ा दिए हैं, अपनी करेंसी के नंबर बढ़ा दिए हैं और उसकी वैल्यू कम कर दी है। नंबर बढ़ा दिए मतलब अब आपको पहले एक डॉलर में चालीस रुपये मिला करते थे, मतलब आठ पेन मिला करते थे, अब एक डॉलर में आपको दस पेन मिलेंगे। तो आप प्रेफर करोगे इंडिया में आओ, ठीक है, आप प्रेफर करोगे बिकॉज आप कहीं पर भी जाओगे आपको आठ पेन मिलेंगे, लेकिन इंडिया में दस पेन मिल रहे हैं सेम क्वालिटी के, तो you will prefer to come to India. मतलब हमारे यहाँ ट्रेड बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है। सिंपल सी बात है भैया, सबको पता चलेगा कि यहाँ पर चीज़ें सस्ती मिल रही है तो लोग मुझी से लेंगे, ठीक है, बिकॉज मैं एक डॉलर का दस पेन दे रहा हूँ। ये चीज़ अगर समझ में नहीं आई है बेटे तो आई थिंक आ जानी चाहिए, बिकॉज मैं इतना एक्सप्लेन कर चुका हूँ, बट फिर भी टेंशन मत लेना, अगले लेक्चर में डेप्रिसिएशन, डीवैल्यूएशन, उसके इंपैक्ट क्या होते हैं, सब कुछ अच्छे से बताने वाला हूँ, ठीक है। तो अभी के लिए समझ लो कि भैया जैसे ही अगर हम अपनी करेंसी को डीवैल्यूएट करते हैं, ठीक है, जैसे ही हम अपनी करेंसी को डीवैल्यूएट करते हैं तो ऑटोमेटिकली हमारे जो एक्सपोर्ट्स हैं वो बढ़ जाते हैं। तो यहीं पर ये गवर्नमेंट ने किया, ठीक है, गवर्नमेंट ने क्या किया, एक्सपोर्ट्स हमारे बढ़ा दिए। इसके बाद पब्लिक सेक्टर रिफॉर्म्स लिए, बिकॉज हमारा जो पब्लिक सेक्टर था वो हम उसे मॉडर्न टेम्पल बोलते थे और परफॉर्म नहीं कर रहा था। तो हमने क्या किया, भैया बोला कि अब हमसे तो गवर्नमेंट से हैंडल नहीं हो पाएगा इतना पैसा लगाना, तो हम एफडीआई को बढ़ाते हैं, मतलब बाहर से कंपनीज आएंगी, वो लोग अपना पब्लिक सेक्टर में पैसा लगाएंगी और खुद ही चीज़ों को मैनेज करेंगी। इसके साथ ही साथ जो भी हम एक्स्ट्रा सब्सिडीज़ दे रहे थे, ठीक है, जो भी हम एक्स्ट्रा सब्सिडीज़ दे रहे थे उसको भी हमने काफ़ी रैशनलाइज किया, ठीक है, उसको काफ़ी रैशनलाइज किया। ये सब जो चीज़ें रिफॉर्म्स है वो आगे भी हम इंडस्ट्री वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, तो अभी समझ में नहीं भी आया, बाकी आई आई थिंक समझ में आया, बट मैं यहाँ पर थोड़ा सा बस जिस्ट दे रहा था बिकॉज अभी तो कुछ भी नहीं है, सिर्फ दो ही स्लाइड्स में है, बिकॉज वहाँ पर तो बहुत ही डिटेल में पढ़ने वाले हैं। सो आई थिंक इतना आपको समझ में आया कि भैया क्या थी हमारी बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस और किस तरीके से इंडिया बैलेंस ऑफ पेमेंट से क्राइसिस से बाहर निकला और क्या था वो कटौती और हमारा एक्सपोर्ट वाला मॉडल, मतलब सैप वाला मॉडल। तो मैंने इसे आपको अपने देसी जुगाड़, देसी तरीके, देसी तरीके से समझाया है, ठीक है। तो आई थिंक आपको समझ में आया होगा। अब कल हम चालू करेंगे डीवैल्यूएशन एंड डेप्रिसिएशन, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो कल का लेक्चर जरूर देखिएगा, यू विल एंजॉय इट, ठीक है। तो till that time, thank you and have a nice day friends.